Hello everyone, welcome back to Advik's Hub. आज हम बनाने वाले हैं sonthkirecipy और ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। इसको आप समोसों के साथ, टिक्की के साथ, दही भल्लों के साथ, किसी भी फॉर्म में आप इसको ले सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। तो चलिए जानते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए होगा इमली। इमली का गूदा भी आप ले सकते हैं, बाज़ार में इजीली अवेलेबल होता है। तो ये देखिए, हमने एक से दो cup पानी, गर्म पानी लिया है और उसमें हम इमली को अच्छा से वॉश कर लेंगे और उसको सोक करके रख देंगे। लगभग आधे घंटे के लिए इसको रख देंगे। ये देखिए, आधा घंटा हो गया है। अब हम इसको अच्छे से इसको मैश कर लेंगे क्योंकि हमें इसका पल्प तैयार करना है। ये देखिए, इसके सारे सूते और जो भी वेस्टेज है इसको अलग कर देंगे इस तरह से। अच्छे से हमने इसको मैश कर लिया है और अब हम लास्ट में इसको एक सीव की मदद से इसको छान लेंगे लास्ट में, तो हमारे पास इसकी प्योरी बनकर तैयार हो जाएगी। ये देखिए, इस तरह से हम इसको छान लेंगे और अब हमारे पास इमली की प्योरी बनकर बिल्कुल तैयार है। इस तरह से देखिए। और उसके बाद हम इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। ये देख, इमली का पल्प तो हमने ले ही लिया है, साथ साथ हमें इसमें ऐड करना है गुड़ और हमें इसमें ऐड करना है ज़ीरा, हींग, थोड़ा Garam Masala, काला नमक, सादा नमक, लाल पिसी मिर्च और थोड़ा सा नौसादर भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं, उससे भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और ड्राई फ्रूट्स आप जो चाहें वो ऐड कर सकते हैं। हमने यहाँ पे छुआरा और किशमिश ली है। आप चाहें तो इसमें खरबूजे की मींगे और काजू भी ऐड कर सकते हैं। हमने यहाँ अदरक का छोटा टुकड़ा लिया था और उसे ग्रेट कर लिया था। आप चाहें तो इसमें अमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हमें एक कढ़ाई में ऑयल डालना है और उसमें हमें ज़ीरा डाल देना है और हींग डाल देना है। और उसके बाद जो हमने इमली का पल्प तैयार किया था वो हम इसमें ऐड कर देंगे इस तरह से। उसके बाद हमने ढाई सौ ग्राम इमली का गूदा लिया था और उसमें हम 500 से साढ़े पाँच सौ ग्राम हमें इसमें शुगर ऐड करनी है। आप चाहें तो इसमें आधा गुड़ और आधा चीनी ऐसा भी शुगर ऐड कर सकते हैं, ये आपकी विश है। हमने इसमें प्योरली गुड़ ही का ही यूज़ किया है, ये आपके विश है। और इसमें हमें मिर्ची पाउडर हमने ऐड कर दिया, Garam Masala और नमक स्वाद अनुसार हमें इसमें ऐड करना है और इसको हम मिक्स कर लेंगे।
और उसके बाद हमने अदरक का एक छोटा टुकड़ा लिया था और उसे ग्रेट कर लिया था, उसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे। और ड्राई फ्रूट्स आपने जो भी लिए हों वो हम इस उसमें ऐड कर सकते हैं आप। हमने यहाँ छुआरा और किशमिश लिया था, उसको हमने ऐड कर दिया है। आप चाहें तो मींगे, काजू वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। और इसको हम अच्छे से उबाल लेंगे, गाढ़ा होने देंगे। इसकी कंसिस्टेंसी आपको अगर पतली रखनी है तो आप यहीं पर ही गैस को बंद कर सकते हैं। और आपको और भी ज़्यादा थिक रखना है अपनी सॉट को तो आप थोड़ी देर और पकने देंगे इस सॉट को। ये देखिए कितनी अच्छी गाढ़ी तैयार हो गई है। हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है, वरना ये ठंडी होने के बाद और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। ये बिल्कुल परफेक्ट है। उसके बाद आप इसको एक जार में रखकर फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। ये बहुत दिन तक फ्रेश रहती है और आप इसको किसी भी डिश के साथ ले सकते हैं। So enjoy and thanks for watching.